नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, बावन सालों के बाद ऐसा मौका बन रहा है जहां पर जिंदगी में आपको एक साथ चार-चार सुख मिलेंगे। मित्रों, जिंदगी पूरी तरह से बदलने वाली है। दिनांक आठ अप्रैल, नौ अप्रैल और दस अप्रैल, इन तीन दिनों में भूत, भविष्य और वर्तमान सब कुछ बदल जाएगा। आपने सोचा भी नहीं होगा कि ऐसी जिंदगी की शुरुआत होगी। मित्रों, वीडियो बहुत खास होने वाली है। एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनना और बड़े ही ध्यान से समझना, क्योंकि ऐसी वीडियो बार-बार नहीं बनती है। सबसे पहले तो सिर्फ वही भक्त इस वीडियो को लाइक करें जो अपने माता-पिता से सच्चा प्यार करते हैं, और कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा। समस्त बातें समस्त ग्रहों की चाल के आधार पर हम आपको बताने वाले हैं। तो आइए मित्रों, अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं आने वाले तीन दिनों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। मित्रों, बता देते हैं कि एक बहुत ही बेहतरीन समय के निर्माण होने को दिख रहा है। घर में किसी मांगलिक कार्य से संबंधित योजनाएं बनेगी और यह योजनाएं मित्रों जिंदगी में चार चांद लगा देगी। कामकाज को लेकर की गई यात्रा आर्थिक रूप से बहुत ही लाभदायक साबित होगी और कार्यों को पूरी ऊर्जा के साथ पूरा करने का जज्बा भी बना रहेगा। पारिवारिक वातावरण भी पूरी तरह से अनुशासित और सकारात्मक बना रहेगा मित्रों। और बता देते हैं कि आपके घर में किसी ऐसे व्यक्ति के कदम पड़ेंगे जिसकी वजह से जीवन मित्रों स्वर्ग बन जाएगा। और बेवजह के झगड़ों से आप जितना दूर रहेंगे, जीवन में उतने ही सुखों की, आनंद की प्राप्ति होगी। मित्रों, बता देते हैं कि कुछ गैर जरूरी खर्चे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से बजट को लेकर चिंता भी रह सकती है। अब मित्रों, आपको बता देते हैं कि विद्यार्थी तथा युवा लोग व्यर्थ के हास परिहास तथा मनोरंजन संबंधित कार्यों में समय नष्ट ना करें।
क्योंकि युवा लोग जो हैं इस वक्त पार्टी वगैरह में, क्लब वगैरह में जाकर अपनी छवि को ख़राब कर रहे हैं और समय की बर्बादी कर रहे हैं। मित्रों, बिजनेस बढ़ाने की योजना पर गंभीरता से विचार करने की ज़रूरत होगी। यदि एक बार और नज़र डाल ली तो बनते बनते कार्य मित्रों बिगड़ेंगे नहीं। अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी बेहतर करें। क्वांटिटी तो सही है, लेकिन अब आपको क्वालिटी पर ध्यान देने की ज़रूरत है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधित बिजनेस में ज़्यादा फायदा होने के योग है और नौकरी में टारगेट आसानी से हासिल हो जाएगा। मित्रों, पारिवारिक मतभेदों का सामना आपको करना पड़ सकता है, लेकिन जल्दी ही समाधान मिलेगा तथा घर के सभी सदस्यों के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा। इस वक्त ग्रह स्थितियां बहुत बेहतर बनी हुई है। मित्रों, जिन जिन संकेतों का आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे वही संकेत आपको मिलेंगे। व्यक्तिगत जीवन में आगे बढ़ने के लिए कोशिश करनी होगी, क्योंकि बिना कोशिश के आप कुछ भी हासिल नहीं कर पाएंगे। यह बात अपने दिमाग में डाल लो। जो भी निर्णय आप ले रहे हैं उस निर्णय को अन्य लोगों को समझना मुश्किल लगेगा। जो बातें आपको सही लगती है उस पर टिके रहने की कोशिश करें, क्योंकि तभी आप मित्रों आगे बढ़ पाएंगे। वहीं पारिवारिक जीवन में कुछ खुशियों का तांता बंधेगा और काम से संबंधित निर्णय लेने से पहले अनुभवी लोगों की मदद लेने में आप कोई छोटे नहीं हो जाएंगे। मित्रों, यदि आपको ज्ञान मिल रहा है तो ज्ञान की वैल्यू को समझे और अपने जीवन में अमल करें। जो बातें आपको सही लगती है उस पर टिके रहने की कोशिश करें और किसी नए व्यक्ति के साथ जुड़ने के कारण मन को प्रसन्नता प्राप्त होगी। साथ में आपके अंदर बढ़ रहा अकेलापन भी दूर होगा। जीवन में एक नए रिलेशनशिप की शुरुआत होती हुई इस वक्त दिखाई दे रही है। नए रिश्ते जीवन में जुड़ने वाले हैं और मित्रों, अपने काम को रचनात्मक रूप देने के लिए अपने कार्य प्रणाली में परिवर्तन लाना बेहतर होगा। मित्रों, आपकी खुशियों के आशियाने का भूमि पूजन भी हो सकता है और भूमि पूजन करते वक्त जीवन में मित्रों उस खुशी का एहसास आपको होगा जिस खुशी का एहसास आपको पहले कभी नहीं हुआ होगा। कार्य प्रणाली में परिवर्तन लाना बेहतर रहेगा और किसी भी दुविधा की स्थिति में अनुभवी लोगों से विचार विमर्श करें और आपको तुरंत समाधान मिलता हुआ दिखाई देगा। विद्यार्थियों को आशातीत सफलता मिल सकती है, लेकिन सफलता सिर्फ एक ही शर्त पर मिलेगी और वह शर्त है मेहनत।
बिना मेहनत के आप कुछ हासिल नहीं कर पाएंगे। और मित्रों, बता देते हैं कि कोई समस्या होने पर तनाव लेना आपके मनोबल को गिरा सकता है, क्योंकि समस्या का हल तनाव लेना नहीं है बल्कि डटकर सामना करना है। बेहतर होगा कि घबराने के बजाय समाधान ढूंढो और विवाहित व्यक्तियों का ससुराल पक्ष से किसी प्रकार का मतभेद हो सकता है। संबंधों को सहज कर रखना भी एक कला है और यह कला आपको जल्दी ही सीखनी होगी। बिजनेस में रुकावट रहेगी और किसी को दोष न देकर अपने काम करने के तरीके सुधारे। मित्रों, लापरवाही और तनाव का असर आपके काम पर पड़ सकता है और ऑफिस में कार्यभार की अधिकता की वजह से ओवर टाइम भी करना पड़ेगा। घर के बड़े बुजुर्गों का अनुशासन व देखरेख से घर की व्यवस्था उचित बनी रहेगी, क्योंकि घर के बड़े बुजुर्गों को मित्रों यह शक्ति और अहमियत है कि वे घर के माहौल को व्यवस्थित बनाकर रखें। प्रेम संबंधों में एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करना जरूरी होगा। ज़्यादा मसालेदार खाना खाने से परहेज रखें, क्योंकि पेट में गैस और जलन जैसी शिकायत रहेगी। आपके स्वभाव में आ रहे बदलाव के कारण हर एक बात को नए नज़रिए से देखना आपके लिए संभव होगा। मित्रों, पुराने बातों को पीछे छोड़ते हुए नई शुरुआत की जाएगी और यह नई शुरुआत जीवन में नए चार चांद लगाएगी। जिन लोगों का साथ प्राप्त हो रहा है उस पर ध्यान देते रहें और जिन लोगों का साथ नहीं प्राप्त हो रहा है, जो लोग आपकी आलोचना और विरोध करते हैं उनसे दूर रहें। सकारात्मक सोच के कारण कई समस्याओं को दूर करना आपके लिए संभव होगा और व्यापारी वर्ग के लिए नए काम की शुरुआत करने से पहले कायदे कानून को जानना जरूरी होगा। काफ़ी सारी बातें मित्रों आपके पक्ष में रहेगी। काफ़ी सारी बातों के लिए पार्टनर आप पर निर्भर हैं, इस बात का एहसास आपको हो सकता है। आइए मित्रों, हम आपको एक चमत्कारी उपाय भी बताते हैं जो जीवन का कल्याण करेंगे और सारे काम सिद्ध होंगे। मित्रों, मनोकामना पूर्ति का शिव जी का अचूक ज्योतिषी उपाय है। क्या करना है, ध्यान से सुनना मित्रों, कि यदि आप भगवान शिव की पूजा करते हैं तो शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय लोहे या स्टील के बर्तन का उपयोग नहीं करना है। मित्रों, इसके बदले आप पीतल चांदी का प्रयोग करें। भगवान शिव के अभिषेक में भूल कर भी भैंस का दूध इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। शंकर भगवान की पूजा में हल्दी नहीं चढ़ाई जाती है। भोलेनाथ को कनेर और कमल के अलावा कोई भी अन्य फूल प्रिय नहीं है, तो शिव जी को किसी भी लाल रंग के फूल, केतकी और केवड़े के फूल नहीं चढ़ाना चाहिए।
तो मित्रों, यदि आपको हमारे द्वारा बताया गया यह ज्ञान की बात और सटीक राशि फल पसंद आया हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। और मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। स्क्रीन पर जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबाकर हमसे अभी जुड़ जाइए।